कैसन कार्यकाल रहले हेमंत चाचा के?
वो अपन पॉकेट भरे रह गया और जनता लालटेन देखे खोजते रह गया।
जैसे भैरवी डैम है उन्हीं के नज़दीक है वो आज तक ले कैनाल नहीं निकला। इस पर ध्यान देना चाहिए कि किसानों
कर्मचारी अगर ईमानदार आदमी रहे तो किसान का वोट पुरकस मिलेगा हेमंत सोरेन का, मगर किसान तबाह है।
जोहार नमस्कार दोस्तों, अभी हम हैं रामगढ़ जिला में और रामगढ़ जिला का ये वार्ड नंबर चार है जहां पर हम मौजूद है। देख सक-, सकते हैं ये बहुत बड़ा सा एक ग्राउंड है और शाम का वक्त है। यहाँ पर कुछ बुजुर्ग लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और जो वार्ड नंबर चार के अंतर्गत आते हैं। कहते हैं ना कि बुजुर्ग लोग में का, काफी सूझबूझ होती है, समझदारी होती है। सरकार का पाँच साल कार्यकाल पूरा होने वाला है, तो आइए इन लोगों से कुछ फीडबैक लेते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि ये बुजुर्गों का क्या कहना है। आ, चलिए शुरू करते हैं, इधर से ही बात करते हैं। का नाम लागो?
मैनेजर मुंडा,
आ, वार्ड नंबर चार में ही तो रहे हैं।
वार्ड नंबर चार।
अच्छा, सरकार के हेमंत सरकार के पाँच साल कार्यकाल होवे वाला हो, अभी दो महीना बाद फिर चुनाव होवे वाला हो झारखंड सरकार के, तो कैसन कार्यकाल रहले हेमंत चाचा के?
हाँ। वो अपन पॉकेट भरे रह गया और जनता लालटेन देखे खोजते रह गया हेमंत सोरेन के।
यानी कार्यकाल नहीं बढ़िया हले,
नहीं, कोई काम कार्य नहीं।
तो अभी एक एक हजार रुपया महिला सम्मान योजना के रूप में प्रत्येक मतलब कि 18 साल के, अ, महिला से लेकर 50 साल के महिला तक के एक एक हजार रुपया दे लाल है, तो ये तो बहुत अच्छा।
दो महीना दे इलेक्शन भरे देगा एक एक हजार, ओकर बाद सूत जाए नींद लेके अपन झोला भरते रहा हेमंत सोरेन।
अरे दो चार दस आदमी को दे दिया है और वो किसी को नहीं मिला है।
किसी को नहीं दिया।
अच्छा, यानी कि जो खाली चुनावी प्रलोभन है, चुनाव चलते दे लाल।
चुनाव का चुनाव का प्रभाव में एक हजार दे रहा महिला समिति के।
अच्छा, ये बताओ चाचा कि अबुआ आवास भी सरकार दे लाल है, जैसे हेमंत चाचा भी देले लाल हन, बहुत कोई के जकर नाय कच्चा कच्चा मकान ओकर पक्का मकान के रूप में तीन कमरा, लेटरिन बाथरूम, किचन वगैरह सब कुछ माने मिलाए के दे लाल है। तो तोर मिलल हो घरवा अबुआ आवास वाला?
कोई घर नहीं मिले रहे यहाँ रामगढ़ थाना का अंदर में किसी को एको घर नहीं। कहाँ पास क्या कहाँ घर मकान दिया है, कहीं नहीं दिया है।
अच्छा, यानी कुल मिलाए बोल, बोलल जाए तो माने हेमंत सरकार के सरकार अच्छा नहीं लगले।
नहीं नहीं, कोई जनता से अच्छा ही नहीं लगा तो अपन पॉकेट भरे में है तो जनता बढ़िया कहाँ से लगेगा।
अच्छा। आ, चलिए एक इधर भी है, इनसे भी पूछते हैं।
उनसे पूछिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, नाम बताइए, नाम बताइए।
पंडित जी से पहले पूछिए ना। हाँ, अपना।
हमारा नाम गौरी शंकर ओझा है।
कहाँ रह, के रहने वाले हैं?
यही हम तो बक्सर के रहने वाले हैं।
अच्छा, बक्सर का यहाँ रहते हैं।
हाँ, रहते हैं।
अच्छा, ये बताइए कि पाँच साल का हेमंत सरकार का कार्यकाल में कैसा इनका कार्यकाल रहा, प-, कैसा काम किए हैं?
कार्यकाल क्या, हम देखते हैं कि रोड वोड सब टूटा हुआ है, सब बनना चाहिए।
हम्म,
इन्हें जो परेशानी हो रहा है आदमी को आने जाने का, ये सब होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
और रोड बहुत सा ऐसा हो गया है कि इस देखते हैं कि एरिया में टूटा फूटा है, आदमी कभी भी गिर जाएगा, कुछ कुछ इसको बनवाना चाहिए।
हम्म, हम्म,
अभी तक तो बना नहीं कुछ।
हम्म।
और विशेष क्या हम कहें।
यानी कि हेमंत सरकार का कार्यकाल नहीं कुछ समझ में आया अच्छा।
तो जो कर रहे हैं तो वो अच्छा नहीं कर रहे हैं, सब विकास का काम होना चाहिए।
हाँ। और विकास होना चाहिए।
और हाँ, जैसे भैरवी डैम है, उन्हीं के नज़दीक है, वो आज तक ले कैनाल नहीं निकला, इस पर ध्यान देना चाहिए कि किसानों की वहाँ पर पानी मिले, आज तक वो जो नहीं मिला, इस पर उनको ध्यान देना चाहिए कि जनता को फायदा हो, बस।
हम्म। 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 ध्यान देना। चलिए अच्छा है कि इधर भी दादाजी हैं, इनसे का नाम है को दादा?
हमारा जयनंदन महतो नाम है।
अच्छा तोर तो साठ साल प्लस है वही तो।
आ, हमारा तो अभी अठहत्तर साल चल रहा है।
अठहत्तर साल।
हाँ
अच्छा सरकार के द्वारा एक हजार पेंशन मिले है, वृद्धा पेंशन तो मिला है सरकार के तरफ से मिल रहा है।
हाँ मिल रहा है, मिल रहा है। हाँ मिल रहा है, ये बात सही है, सच है।
अच्छा घर में पक्का मकान है कि कच्चा मकान है?
कच्चा भी मकान है और पक्का हाल फ़िलहाल में बना है, अभी फिर फिनिश भी नहीं हुआ है।
पक्का भी। अच्छा घर में आ, आ, बहू बेटी सब हेथिन है ने, तो अखिन के सरकार जे एक हजार अभी रुपया चालू कर ले एक महीना पहले उला ककरो आए लालो घरवा में?
हाँ। नहीं, अभी हमारा न, नहीं, बहु बेटी सबको नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल, फार्मा भरले रहते।
फार्म उरम भरेगा तब ना।
अच्छा।
और उनका कहना है का कि अथी राशन कार्ड चाहिए, तो राशन कार्ड जब नया मुखिया बना ना, पहले जो राशन कार्ड था तो वाला जमा करवा लिया और बोला नया कार्ड बनवा देंगे, ये वाला जमा करो, जमा कर दें।
हम्म।
आज छः सात साल हो गया मरा तक कार्ड नहीं मिला, नया कार्ड नहीं मिला और न पुराना कार्ड तो जमा हो गया।
यानी राशन भी जमा ले ले और नया बनाए भी नहीं दे।
हाँ और कुछ है राशन सरकारी नहीं मिलता, एक हजार रुपया मिलता है, नहीं मिलता है सो बात नहीं है।
हम्म।
जो रिकॉर्ड में नाम है, सरकार का गलती क्या है, चाहे बीजेपी सरकार हो चाहे हेमंत सरकार हो, सरकार किसान को राजा का राज के टाइम में जब देख रहे हैं रिकॉर्ड तो ईमानदारी सर्वे हुआ था। अभी क्या है, हर आदमी के पास हर गांव में जैसे आपका रेती सर्वे का जमीन है, गरमजरुआ जमीन है, रसीद काट के दिया, बंदोबस्त खेती बाड़ी आप भी कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, उसका रसीद रुक गया है। हाँ, ये सरकार के ये सब चाहिए इंक्वायरी, सीओ सीओ और कर्मचारी अगर ईमानदार आदमी रहे तो किसान का वोट पुरकस मिलेगा हेमंत सोरेन का, मगर किसान तबाह है,
यानी ब्लॉक में भी घूसखोरी है।
सब जगह घुसखोरी है। किसी
अच्छा ये बता आसपास में रोड कैसन हो तोर गा आसपास में?
रोड बहुत कच्चा गढ़ा नाला है, आज देखिए ना, वह देखो पीपल पेड़ तक नाला बना, वहाँ तालाब देखिए बना, मछली का बच्चा छोड़ा गया है, समझे ना।
हम्म। अच्छा अच्छा।
आने जाने देख लीजिए जा करके कितना पब्लिक की परेशानी है। और कराने वाला और हम अपना रेती जमीन दिए नली बनाने वास्ते, मगर उस पर भी ऊपर से केस हो गया। अब बारह चौदह औरत लोग का झूठो मुठो को, और कराने वाला कौन है, लेखराज महतो।
ये भी कह देते हैं, नाम धर के बोल देते हैं, हमको कोई से फिक्र डर नहीं है। आप इंक्वायरी करके देखिए अफसर के गलत हम बोल रहे हैं सो।
अच्छा हेमंत सरकार के कार्यकाल कैसन लागले? पाँच साल के जो ओकर सरकार तो बनाए के देलक, काम बढ़िया नहीं करले का?
काम अगर बढ़िया करता है तो पब्लिक खुश होकर वोट दे, दे देगा। मगर रोड देखिए यहाँ से देवी स्कूल से लेके वहाँ तक महेंद्र मुंडा घर तक वो हेमंत सरकार का नेता है। मगर जब पानी मारता है ना तो लड़का लड़की सब पढ़ने अब इतना रोड में पानी बहता है वहाँ रोड तीन फुट ऊंचा होना चाहिए नली का कोई मरम्मत नहीं है। आप आप देख सकते हैं इंक्वायरी में। हाँ कुछ कुछ नहीं एकदम नहीं होना चाहिए।
यानी कि नली गली के भी काम ना है बढ़िया।
जनता का वोट के टाइम आता है तो सब प्रलोभन देता है क्या हम ऐसे करेंगे हम ऐसे करेंगे, मगर कोई करने वाला ना। वोट हो गया बस तकिया लगा के सो रही है कुंभकर्ण जैसन पाँच साल।
तब फिर नेता सब आएगा, दो महीना बाद चुनाव है।
हाँ हाँ नेता सबको आने दीजिए। इसी तरह हम तो खोज रहे हैं नेता आवे।
आवे।
हाँ और हम दिखाएंगे, सबूत दिखाएंगे, देखिए क्या है, ये गलत बोल रहे हैं कि सही बोल रहे हैं, इसको क्या बनेगा।
तो इस बार अबरी धोखा नहीं खाइएगा, बढ़िया नेता को वोट दीजिएगा ना।
हाँ हाँ बढ़िया अगर काम करेगा तब ना वोट देंगे, और काम ही नहीं करेगा तो वोट को क्या करेंगे।
अच्छा चलिए ठीक है, एक और भी इनसे भी पूछते हैं, क्या नाम है कोतोर?
हम यहाँ के नहीं हैं हम
यहाँ का? अच्छा कहीं के हैं ना, आ, क्या नाम तो बता दीजिए।
जय प्रकाश शाह।
अच्छा आप तो झारखंड में रहते हैं, कम से कम सरकार का कैसा कार्यकाल है?
हम यहाँ नहीं हम रहते हैं हमारा सरकार सही नहीं।
नहीं अच्छा चलिए एक ठो और भी इधर आदमी है।
वो बता दिया मेरा भाई है।
अच्छा ठीक है, नाम मत बताइए ना।
<coughs> रघुनंदन महतो।
अच्छा यहाँ का रोडवा बड़ी खराब देखे, इधर पूरा रोडवा में एकदम गड्ढा है, बीच बीच में तालाब बन गया है, क्या बोलिएगा रोडवा के बारे में?
रोड के लिए रोड बनना चाहिए।
हम्म
हाँ रोड बनना चाहिए रोड पूरा गड्ढा है पब्लिक के जाने के लिए बहुत दिक्कत हो रहा है बहुत दिक्कत।
दिक्कत होता है। अच्छा इस सरकार में रोड, नया रोड कभी बनते हुए देखे, रिपेयरिंग उपेयरिंग होते हुए देखे पाँच साल में?
ना कभी नहीं कभी नहीं देखे नहीं देखे।
नहीं देखे। आ इससे पहले जो सरकार था उसमें काम होता था?
हाँ काम हुआ है पर इसके पहले प्रकाश पहले प्रकाश चौधरी बना था।
हाँ। अच्छा पता है दो महीना बाद चुनाव है, से फिर अभी चुनाव होने वाला है।
अब हमको तो पता नहीं अब सुन रहे हैं आपके मुंह से।
हाँ दो महीना बाद फिर झारखंड सरकार का चुनाव है।
ठीक है ठीक है चुनाव होगा तो देख, देखेंगे कि अच्छा अपनी काम कर वोट मिलेगा।
अच्छा अभी कैसा नेता चुनिएगा? तो अभी बोल रहे कि हेमंत सरकार काम नहीं कर रहा, अभी कैसा नेता चुनिएगा?
तो अब आप देखबै नेटवर्क तब ने रे भाई नेटवर्क देखबै तब ने कि कैसे।
<laughs> अच्छा माने अभी काम करे वाला नेता चुनबी ना?
हाँ एकदम चुनबै एकदम चुनबै बढ़िया नेता मिल जाए तो काहे नहीं लेबै सबे जन तैयार रहबै कि हमही तैयार रहबै।
हम्म। चलिए ठीक। तो अभी तमाम यहाँ पर बैठे हुए बुजुर्गों से हमने जानने का प्रयास किया कि हेमंत सरकार का कार्यकाल में कैसा काम हुआ, धरातल पर का क्या काम होता है नहीं होता है। बुजुर्गों का मानना है और बुजुर्ग लोग काफ़ी समझे हुए इंसान होते हैं, इन लोग पास काफ़ी समझदारी होती है और जिसको हमने जानने का प्रयास किया। बाकी बात आप लोग क्या कहते हैं हेमंत सरकार के सरकार के बारे में कमेंट करके बताइएगा। बाकी बात मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय झारखंड।